हेलो फ्रेंड्स, रंजीता's किचन में आप सभी का स्वागत है। मेरी आज की रेसिपी है मटर पनीर। तो आइए देखते हैं इसे बनाने का तरीका और सामग्री। इसके लिए हम लेंगे 200 ग्राम मटर, दो छोटे साइज़ प्याज कटे हुए, नमक, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और यहाँ 200 ग्राम पनीर हम लिए हैं। और एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मिक्सी में हम पीस कर लिए हैं और थोड़ा सा धनिया पत्ता गार्निश के लिए। अब हम सबसे पहले लेंगे एक कढ़ाई, उसमें डाल देंगे दो तीन चम्मच तेल। इसे सरसों के तेल में बना रहे हैं, आप चाहे तो रिफाइन ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। इसे हम थोड़ी देर चलाते हुए भूनेंगे अच्छी तरह पक जाने तक। इसे हम लगातार चलाते हुए ब्राउन होने तक भून लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे मिला देंगे अच्छी तरह। अब हम डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और नमक स्वादानुसार। इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे थोड़ी देर भूनेंगे। यह देखिए, ये अच्छी तरह से भुना गया है। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर के पेस्ट को और इसे मिलाएँगे। इस तरह से ग्रेवी बनाने पर इसका स्वाद काफ़ी अच्छा होता है। अब हम इसमें डाल देंगे मटर और इसे मिला लेंगे अच्छी तरह। फिर इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला और इसे मिलाएँगे। इसे थोड़ी देर भूनेंगे। कितनी अच्छी खुशबू आ रही है इस, इस मसाले से। आप इसे एक बार ज़रूर बनाएँ। अब हम इसमें डालेंगे पानी। मसाला भुना गया है अच्छी तरह और इसे मिलाएँगे। ग्रेवी को थोड़ा गाढ़ा ही रखेंगे। अब मटर गलने तक इसे हम ढककर पका लेते हैं। फिर हम डाल देंगे इसमें पनीर।
और इसे हम लो फ्लेम पर दो मिनट पकने देंगे। यह मटर पनीर बनकर अब तैयार है। अब इसे हम धनिया की पत्ती से गार्निश कर देते हैं। और मिलाकर गैस ऑफ़ कर देंगे। यह स्वादिष्ट मटर पनीर बनकर तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाएँ और अपने अनुभव हमसे शेयर करें। अगर यह रेसिपी आप लोग को पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.